This video is an outcome of the video we just now I saw in Only Himalaya, probably shared by Harsh Bhai. Uh, उस वीडियो में ये कहा गया है और वास्तव में डेमोन्स्ट्रेट भी किया गया है कि indeed Africa is a rich country, Africa is not a poor country. Of course हमें पता है नेचुरल रिसोर्सेज के मामले में अफ्रीका अव्वल दर्जे पर है, लेकिन उसको क्यों पुअर बनाया गया, कि उसके कारण क्या हैं, वो हम सभी जानते हैं कि उस वहाँ के रिसोर्सेज स्क्वीज आउट होते हैं और उनको अनुदान पे जीवित रखा जाता है। क्या उत्तराखंड में भी ऐसा हो रहा है? शायद अभी तो नहीं हो रहा है। मैं ये दिखा रहा हूँ कि मानसून का वक्त है और यहाँ की पहाड़ियाँ बड़ी खूबसूरत खूबसूरत हैं जो आपको दिख रही हैं। क्लाउड्स एसेंड कर रहे हैं, खेत बंजर हैं लेकिन हरे नज़र इसलिए आ रहे हैं कि ये बरसात के मौसम में घास उगाई है और ये दूर गाँव जो है अपने आप में कोहरे में ढका हुआ है। विकास का क्या स्वरूप होना चाहिए उत्तराखंड में और जो स्वरूप होना चाहिए उसमें किसकी भागीदारी होनी चाहिए, आज ये सवाल हर व्यक्ति को उठाना चाहिए। क्या वो विकास का मॉडल जो हमारा नहीं, जो हम पे थोपा जा रहा है, या वो विकास का मॉडल जो हम चाहते हैं कि हमें हमें मिले, वो होना चाहिए। और इस मॉडल को लाने में, बनाने में कौन आगे आएगा? मैं इस वीडियो के माध्यम से एक अपील उन गैर सरकारी संस्थाओं को करना चाहता हूँ जो इस उत्तराखंड में कार्यरत हैं और काफ़ी बड़ी तादाद में है। उनका सबका अगर आप वर्क प्लान देखें या उनका ऑब्जेक्टिव्स देखें तो वो जलागम विकास या नेचुरल रिसोर्सेज या डिजास्टर मिटिगेशन इस पे काम करते हैं। मैं उनसे अनुरोध करना चाहता हूं कि उनके पास काफ़ी अच्छा तजुर्बा है, लोगों से सीधा संपर्क है उनके साथ उनका, वो यहाँ के विकास की प्रक्रिया में अपना ब्लूप्रिंट बनाएं और इस, इस उत्तराखंड को एक नई ऊंचाई पे लेके जाएं। जैसे कुछ इस तरह से ये ये भाई अपनी मोटरसाइकिल में इस ढलान को चढ़ते ऊपर की तरफ जा रहे हैं।